Hello students, UP state की 85% State Quota की जो मेरिट लिस्ट है उस मेरिट लिस्ट को यहाँ पर रिलीज़ कर दिया गया है। अब काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को ये डाउट होगा कि सर क्या एक्सपेक्टेड कट ऑफ रह सकती है, कितनी मार्क रेंज तक मुझे यहाँ पे कॉलेज मिल सकता है। तो इस वीडियो में आपसे एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में ही बात करूँगा, category wise क्या कट ऑफ रह सकती है, कितना आपका सेफर जोन है, उसके बारे में मैं आपसे इस वीडियो में बात करूँगा। तो वीडियो को प्लीज़ पूरा एंड तक आप लोग ज़रूर देखिएगा। तो स्टूडेंट्स, जो मेरिट लिस्ट रिलीज़ की गई है उस मेरिट लिस्ट के अकॉर्डिंग अनरिजर्व कैटेगरी का जो सेफर जोन या फिर जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ रह सकती है वो 611 टू 613 मार्क्स यहाँ पर रह सकती है। आप यहाँ पे मैं आपसे कहूँगा कि आप plus one marks minus one marks आप लेके चलें, 610 टू 613 पे आपको कॉलेज मिल जाएगा। ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की बात करें तो 610 टू 611, ओबीसी कैटेगरी के लिए 608 या 609 से लेकर 611 पे आपको कॉलेज मिल जाएगा। Because जैसे कि ऑल इंडिया कोटा का जब अलॉटमेंट आया तो वहाँ पे 619 और 618 में काफ़ी सारे यहाँ पे कैटेगरी, अनरिजर्व कैटेगरी और ओबीसी में यहाँ पे कॉलेज देखने को मिला है। तो सेम वहीं पे मैं ओबीसी कैटेगरी में आपसे बात करूँ कि 608 टू 611 तक आपको कॉलेज यहाँ पे मिल जाएगा। एससी कैटेगरी में अनरिजर्व कैटेगरी, एसटी कैटेगरी के लिए और एससी कैटेगरी के लिए अगर ऑल इंडिया 15% कोटा की बात करें तो एससी कैटेगरी के लिए 68,000 के एबव बंद हो गया था। तो यहाँ पे स्टेट में आपको 1,15,000 फॉर एससी कैटेगरी और एसटी कैटेगरी के लिए 3,35,000 पे आपको ईजिली कॉलेज यहाँ पे मिल जाएगा। तो जो मेरिट लिस्ट रिलीज़ की गई है उस मेरिट लिस्ट के अकॉर्डिंग ये आपका यहाँ पे एक्सपेक्टेड कट ऑफ रह सकता है। अब जैसे ही आपकी ऑफिशियल यहाँ पे रिलीज़ की जाएगी अलॉटमेंट लिस्ट, उसके हिसाब से जो कट ऑफ रहा है वो आपको मैं अपनी वीडियो से ज़रूर बता दूंगा। Thank you.